नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस क्लास में UPSSSC VDO RE-EXAM 2023 के लिए हिंदी का प्रैक्टिस सेट 24 लेकर आया हूं और इस प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत हिंदी के 50 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों दोस्तों आइए शुरू करते हैं। दोस्तों निर्देश दिया गया प्रश्न संख्या 1 से 3 तक निम्नलिखित अवतरण को पढ़कर संबद्ध वैकल्पिक उत्तरों में से सही उत्तर का चयन कर उसे चिन्हित करें। दोस्तों यहाँ पे गद्यांश दिया गया है, इसे आप पढ़ लीजिए। आवश्यकता इस बात की है कि हमारे शिक्षा का माध्यम भारतीय भाषा हो, जिसमें राष्ट्र के हृदय मन प्राण के सूक्ष्मतम और गंभीरतम संवेदन मुखरित हों और हमारा पाठ्यक्रम यूरोप तथा अमेरिका के पाठ्यक्रम पर आधारित न होकर हमारी अपनी सांस्कृतिक परंपराओं एवं आवश्यकताओं का प्रतिनिधित्व करे। भारतीय भाषाओं, भारतीय इतिहास, भारतीय दर्शन, भारतीय धर्म और भारतीय समाजशास्त्र को हम सर्वोपरि स्थान दें। उन्हें अपने शिक्षाक्रम में गौण स्थान देकर या शिक्षित जन को उनसे वंचित रखकर हमने राष्ट्रीय संस्कृति में एक महान रिक्त को जन्म दिया है, जो नई पीढ़ी को भीतर से खोखला कर रहा है। हम राष्ट्रीय परंपरा से ही नहीं, सामयिक जीवन प्रवाह से दूर जा पड़े। विदेशी पश्चिमी चश्मों के भीतर से देखने पर हमने घर के प्राणी भी बेपहचाने और अजीब से लगने लगे हैं। शिक्षित जन और सामान्य जनता के बीच की खाई बढ़ती गई है और विश्व संस्कृत के दावेदार होने का दम भरते हुए भी हम अपने घर में ही वामन बनकर रह गए। इस स्थिति को हास्यास्पद भी हास्यास्पद ही कहा जा सकता है। तो दोस्तों ये रहा गद्यांश। इसके नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, शिक्षित जन और सामान्य जनता में निरंतर अंतर बढ़ने का कारण है कि हम, आपको इसका राइट आंसर बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, विदेशी चश्मे लगाकर अपने लोगों को अजीब सा देखते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, उपर्युक्त गद्यांश का सर्वाधिक उपर्युक्त शीर्षक है। आपको बताना है दिए गए ऑप्शन में से, तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, हमारे शिक्षा माध्यम और पाठ्यक्रम। Next question, question number third है, हमारे राष्ट्रीय सांस्कृतिक परंपरा के साथ साथ और किससे जुड़ना चाहिए? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारतीय नव्य समाजशास्त्र से। Next question, question number four है दोस्तों, शासकीय पत्र में पत्र संख्या के नीचे बाईं ओर क्या लिखा जाता है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, प्रेषक, पदाधिकारी का नाम और पदनाम। क्वेश्चन नंबर फाइव है, छह वर्ण किसके योग से बना है? तो छह वर्ण का प्लस शा के योग से बना है, का प्लस खा, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों, स्वर तंत्रियों के आधार पर व्यंजन को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी बनेगा, दो वर्णों में बांटा गया है दोस्तों, याद रखिएगा।
दो वर्गों में बांटा गया है। ऑप्शन बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी श्रृंगार। श्रृंगार शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, श्रृंगार इस प्रकार से लिखा जाता है। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्न में से शुद्ध वाक्य पहचानिए। तो दिए गए ऑप्शंस में से आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, छी कितना घृणित दृश्य है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, श्रद्धानंद का संधि विच्छेद क्या है? तो श्रद्धानंद का आपको संधि विच्छेद बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, श्रद्धा प्लस आनंद बराबर होता है श्रद्धानंद, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है दोस्तों आपको बताना है। तो इत्यादि शब्द में संधि कौन सी है? तो इत प्लस आदि बराबर होता है इत्यादि, और इत्यादि शब्द में यण संधि है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्नांकित में द्विग समास है। तो द्विग समास का आपको उदाहरण बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो द्विग समास का आंसर यहाँ पे फर्स्ट हो जाएगा शताब्दी। शताब्दी जो है द्विग समास का उदाहरण है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, उपयुक्त समास चिन्हित कीजिए। पथ भ्रष्ट, पथ भ्रष्ट में आपको समास बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तत्पुरुष समास है पथभ्रष्ट में दोस्तों, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, किस शब्द में उत उपसर्ग प्रयुक्त नहीं किया गया है? तो दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है किस किसमें उत उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा अत्यधिक। अत्यधिक में उपसर्ग उत उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है, अत्यधिक में अति उपसर्ग का प्रयोग किया गया है, ध्यान रखिएगा, अत्यधिक में अति उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। बाकी सभी में, बाकी सभी ऑप्शंस में उत्कर्ष है, उत्तम है, उद्गम है, इन सभी में उत उपसर्ग का प्रयोग किया गया है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग है आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा आस, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, मिठास आस, आस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, कौन देशज प्रत्यय का उदाहरण नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी उच्चतर। उच्चतर में देशज प्रत्यय का उदाहरण नहीं है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, तत्सम शब्द कौन सा है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको तत्सम शब्द का चयन करना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी स्वर्ण जो है यहाँ पे तत्सम शब्द है दोस्तों, ऑप्शन बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, एकल शब्द का तद्भव रूप है। तो एकल शब्द का तद्भव रूप क्या बनेगा दोस्तों? तो एकल शब्द का तद्भव रूप बनेगा अकेला, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन है, इनमें से रूढ़ शब्द बताइए। तो रूढ़ शब्द का चयन करना है तो राइट आंसर ऑप्शन सी बनेगा नमक। नमक रूढ़ शब्द है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, संबंध बोधक अव्यय का प्रकार है। तो संबंध बोधक अव्यय का प्रकार इनमें से कौन सा है दोस्तों? तो राइट आंसर बनेगा उपर्युक्त सभी, स्थानवाचक, दिशावाचक और निमित्तवाचक, ये सभी संबंध बोधक अव्यय के प्रकार हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, संज्ञा से विशेषण के लिए इनमें से कौन सा सही है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, भय भयानक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सर्वनाम नहीं है? आपको बताना है दिए गए ऑप्शन में से। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दस गुना। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पानी बरस रहा है, वाक्य में अकर्मक क्रिया है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष्य है? आपको बताना है दिए गए ऑप्शन में से। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, अग्नि। अग्नि शब्द विशेष्य है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, राम ने मुझसे कहा, वाक्य में रेखांकित शब्द में परसर्ग है। तो आपको परसर्ग बताना है। तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन डी, कर्ता। कर्ता कारक है दोस्तों, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, आजकल भारत की जनता भी अधिकाधिक शिक्षित हो गई है, रेखांकित शब्द का वचन है। तो रेखांकित शब्द का वचन बताना है, तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, एक वचन है दोस्तों। ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, वाच्य किसके अनुसार बनता है? वाच्य किसके अनुसार बनता है दोस्तों? तो वाच्य उपयुक्त सभी हो जाएगा, कर्ता के अनुसार, कर्म के अनुसार और भाव के अनुसार वाच्य बनता है दोस्तों। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? तो हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा संज्ञा के आधार पर होता है दोस्तों। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, वह काम बहुत ढंग से करते हैं, वह काम बहुत ढंग से करते हैं, वाक्य का काल पहचानिए। तो राइट आंसर बनेगा ट्वेंटी एट का ए, सामान्य वर्तमान काल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है दोस्तों, किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा जाता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। राइट आंसर बनेगा option C, Varanasi. Next question, question number thirty है, निम्न में से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर बनेगा मगही। मगही पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, जल की आपूर्ति का अंग्रेजी अनुवाद होगा, वाटर सप्लाई होगा, वाटर गेन होगा, वाटर प्रॉपर होगा, सप्लाई फुल होगा। तो जल की आपूर्ति का अंग्रेजी अनुवाद बनेगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन है वाटर सप्लाई, जल की आपूर्ति। Next question, question number thirty two है, एक्सपायरी का हिंदी अनुवाद होगा। तो एक्सपायरी का हिंदी अनुवाद क्या बनेगा? तो एक्सपायरी मीन्स समाप्ति भी होता है, अवसान भी होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों सही हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, सिर उठाना मुहावरे का सही अर्थ है। तो सिर उठाना मुहावरे का सही अर्थ क्या बनेगा? तो सिर उठाना मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, विद्रोह करना। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन नंबर 34 है, माता पिता लोहे के चने चबाकर बच्चों को पढ़ाते हैं, रेखांकित मुहावरा का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो राइट आंसर हो जाएगा बहुत कठिनाई झेलना। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 35, जिन ढूंढा तिन पाइया गहरे पानी पैठ, लोकोक्ति का अर्थ है, आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर बनेगा परिश्रम का फल अवश्य मिलता है दोस्तों। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को ध्यान रखिएगा दोस्तों, परिश्रम का फल अवश्य मिलता है। अगर आप मेहनत करते हैं, मेहनत ईमानदारी से पढ़ते हैं तो आप एक सीट पाने में कामयाब अवश्य होंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36, ओटना और औटना का अर्थ क्या है? तो ओटना और औटना का अर्थ है यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा बिनौले अलग करना और खौलाना। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 37, मानवता का विलोम है। तो मानवता का विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों? तो मानवता का विलोम दानवता होता है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 38, इनमें से सही विलोम शब्द युग्म कौन सा है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, आदान का प्रदान होता है दोस्तों। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 39 है, निम्न में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। वीर हिंदू राजा अपने हाथियों पर बैठकर सिंह के समान क्या करते थे? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, आक्रमण करते थे। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 40 है, रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास मूलतः किस कृति की भूमिका के रूप में लिखा गया था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, हिंदी शब्द सागर। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41 है दोस्तों, तुलसी की भक्ति भावना किस प्रकार की थी? आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन ए, दास्य भाव की थी। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 42 है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, भक्तमाल तुलसीदास की रचना नहीं है। बाकी सभी तुलसीदास की रचनाएं दी गई हैं, रामचरितमानस है, गीतावली है और श्री कृष्ण गीतावली, ये सभी तुलसीदास की रचनाएं हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 43, बादल घिर आए और बारिश होने लगी, रचना की दृष्टि से क्या है? सरल है, आज्ञावाचक है, निषेधात निषेधवाचक है, संयुक्त है। तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन डी, संयुक्त वाक्य है दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर 44, फल का पर्यायवाची शब्द है। तो फल का पर्यायवाची शब्द क्या है दोस्तों? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन सी परिणाम। फल का पर्यायवाची शब्द परिणाम है दोस्तों, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 45 है, निम्न में से कोई एक पर्यायवाची समूह सही है उसका चयन कीजिए। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पतोहू, बहू, वधु, पुत्रवधु। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 46, रिस और रिस शब्द युग्म का सही अर्थ है। तो दिए गए ऑप्शंस में से आपको सही युग्म का चयन करना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए रोष और ईर्ष्या। रिस मीन्स होता है रोष और रिस मीन्स होता है ईर्ष्या। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 47 है, निम्न में से शुभेच्छु शब्द के समानार्थी शब्द का चयन कीजिए। तो शुभेच्छु शब्द के समानार्थी शब्द बनेगा दोस्तों ऑप्शन सी शुभाकांक्षी। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 48 है, अनेकार्थक शब्द कृष्ण के लिए निम्न में से गलत विकल्प का चयन कीजिए। तो गलत विकल्प का चयन करना है दोस्तों यहाँ पे। तो गलत, गलत विकल्प यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी कौन्तेय। कौन्तेय यहाँ पे गलत विकल्प दिया गया है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 49, जिसके हृदय पर आघात हुआ हो वाक्यांश के लिए उपर्युक्त शब्द होगा। तो जिसके हृदय पर आघात हुआ हो उपयुक्त शब्द होगा दोस्तों ऑप्शन बी मर्माहत, उसे मर्माहत कहेंगे। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण है प्रश्न। क्वेश्चन नंबर 50 है और अंतिम है क्वेश्चन दोस्तों इस क्लास का। राम की गाय चरती है वाक्य में कौन सा कारक है? आपको कारक बताना है दिए गए ऑप्शन में से। तो राइट आंसर बनेगा संबंध कारक हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहे हिंदी के 50 क्वेश्चंस को आपने सॉल्व किया इस क्लास में। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आती है तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहिए दोस्तों, सपोर्ट करिए। दोस्तों आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।